पिता का नाम शत्रुघ्न, पिता के भाइयों का नाम राम, लक्ष्मण और भरत, खुद के भाइयों का नाम लव और कुश, घर का नाम रामायण, लेकिन होने वाले पति का नाम zaheer iqbal। दोस्तों, ये वही सवाल हैं जो आजकल सोशल मीडिया पर लोगों द्वारा पूछे जा रहे हैं। सोशल मीडिया पर आप sonakshi sinha और zaheer iqbal की शादी से जुड़े किसी पोस्ट पर चले जाइए, उस पोस्ट के नीचे आपको इस तरह के कमेंट्स आसानी से पढ़ने को मिल जाएंगे। bollywood एक्ट्रेस sonakshi sinha zaheer iqbal संग अपनी शादी को लेकर इन दिनों खूब सुर्खियों में बनी हुई है। इसकी खास वजह दोनों का धर्म है। जी हाँ, एक तरफ जहां सोनाक्षी हिंदू धर्म को मानती है, तो वहीं दूसरी तरफ ज़हीर इस्लाम में बिलीव करते हैं। दरअसल जब से सोनाक्षी की ज़हीर संग शादी की खबर सामने आई है, तभी से लोगों की अच्छी बुरी प्रतिक्रियाएं भी सामने आ रही हैं। अलग-अलग धर्म में होने की वजह से विवाद न हो, इसलिए सोनाक्षी ने ज़हीर संग शादी करने के लिए एक अलग तरीका अपनाया है। जी हाँ, आपको बता दें कि कपल ने स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 एक्ट के तहत शादी रचाई है। इस एक्ट के तहत शादी करने पर सोनाक्षी को अपना धर्म नहीं बदलना पड़ेगा और वो दूसरे एक्टर्स की तरह ही अपनी जिंदगी खुलकर जी सकती है। आपको बता दें कि इस एक्ट के तहत और भी कई bollywood एक्टर्स ने शादी की थी। इसमें सबसे पहला नाम शाहरुख खान का आता है। शाहरुख खान और गौरी खान ने भी इसी एक्ट के तहत शादी रचाई थी। दोनों ने बिना धर्म परिवर्तन किए कोर्ट मैरिज की थी। इसके बाद शाहरुख और गौरी ने निकाह भी किया और हिंदू रीति रिवाजों से शादी रचाई थी। वहीं शाहरुख खान की तरह आमिर खान और रीना दत्ता ने भी इसी तरीके से शादी की थी। वहीं सैफ अली खान ने भी अमृता सिंह के साथ कोर्ट मैरिज की थी। वहीं अमृता सिंह से तलाक लेने के बाद सैफ ने फिर से करीना कपूर के साथ स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 के तहत कोर्ट मैरिज करी और करीना ने भी बिना धर्म बदले सैफ को अपना जीवन साथी बनाया था। zaheer iqbal salman khan के बेहद खास दोस्त के बेटे हैं। बताया जाता है कि salman khan की पार्टी में ही sonakshi sinha और zaheer iqbal एक दूसरे से पहली बार मिले थे। दोनों ने एक दूसरे को पहली नज़र में ही पसंद कर लिया था। दोनों में पहले दोस्ती हुई और धीरे-धीरे ये दोस्ती प्यार में बदल गई और दोनों की इस मोहब्बत को शादी का रूप देने का क्रेडिट अगर किसी को जाता है तो वो है salman khan। salman khan ने ही शत्रुघ्न सिन्हा को उनकी बेटी और ज़हीर की शादी के लिए कन्विंस किया था। सोनाक्षी का परिवार उनकी शादी से खुश नजर नहीं आ रहा। इसकी वजह मुस्लिम एक्टर zaheer iqbal से निकाह करना है, जिसका करियर फ्लॉप ही नहीं महाफ्लॉप रहा है। zaheer iqbal और sonakshi sinha का रिश्ता साल 2022 में तब चर्चा में आया जब दोनों ने सोशल मीडिया पर प्यार का इजहार किया।
zaheer iqbal का जन्म 10 दिसंबर 1988 को मुंबई में हुआ था। वो उम्र में सोनाक्षी से एक साल छोटे हैं। ज़हीर के पिता का नाम इकबाल रतन सी है, जो एक ज्वेलरी बिजनेस में हैं। मुंबई में उनके कई और भी बिजनेस हैं। ज़हीर के पिता salman khan के सबसे पुराने और बेहद करीबी दोस्त हैं। सलमान ने अपनी गोद में ज़हीर को खिलाया है। ज़हीर के सिर पर salman khan ने हमेशा अपना हाथ रखा। ज़हीर सबसे पहले 2014 में सोहेल खान के प्रोडक्शन के साथ बतौर असिस्टेंट डायरेक्टर जुड़े थे। उन्होंने यहीं फिल्म की बारीकियां सीखीं। इसके बाद salman khan ने साल 2019 में ज़हीर को फिल्म नोटबुक से लॉन्च किया। इसमें उनके अपोजिट न्यूटन की पोती प्रणूतन बहल नजर आई। ये हॉलीवुड फिल्म टीचर्स डायरी का एडेप्टेशन थी। 15 करोड़ के बजट में बनी ये फिल्म फ्लॉप हो गई और सारे पैसे डूब गए। लोगों ने ज़हीर को पसंद भी नहीं किया और वो आम पब्लिक को बिल्कुल भी इम्प्रेस नहीं कर पाए। इसीलिए इसके बाद उन्हें किसी भी डायरेक्टर ने अपनी फिल्म में नहीं लिया। इसके बाद ज़हीर सोनाक्षी के साथ फिल्म डबल एक्सल में नजर आए। कहा गया कि इस फिल्म में सोनाक्षी के कहने पर ज़हीर को लिया गया, लेकिन ये फिल्म भी ज़हीर की पहली फिल्म की तरह ही डूब गई और ज़हीर पर सुपर फ्लॉप एक्टर का धब्बा लग गया। छह साल के अपने करियर में ज़हीर ने दो फिल्में की और दोनों ही फ्लॉप रहीं। हालांकि सोनाक्षी का करियर ज़हीर से तो बढ़िया ही रहा है। सोनाक्षी ज़हीर से ज्यादा मोटी कमाई भी करती है और लगभग 100 करोड़ रुपए की मालकिन है। ऐसे में कहना गलत नहीं होगा कि सोनाक्षी और ज़हीर में 19-20 नहीं बल्कि पूरे 10-20 का अंतर है। इसी वजह से लोग सोनाक्षी को ट्रोल भी कर रहे हैं कि उन्होंने ज़हीर में ऐसा क्या देखा। अब इसके पीछे की क्या वजह है ये तो sonakshi sinha ही जाने। वैसे दोस्तों, आप में से हर कोई sonakshi sinha को दबंग फिल्म के कारण जानता होगा, लेकिन शायद आप में से बहुत कम लोग इस बात को जानते होंगे कि bollywood में बतौर एक्ट्रेस डेब्यू करने से पहले सोनाक्षी bollywood मूवीज के लिए कॉस्ट्यूम डिजाइन करने का काम करती थी। और अगर वो स्टार किड ना होती तो शायद आज भी वो वही काम कर रही होती, क्योंकि उस समय सोनाक्षी का वजन 105 किलो के लगभग था और इतने वजन के साथ bollywood में एक्ट्रेस बनना तो कतई पॉसिबल नहीं था। मूवीज के लिए कॉस्ट्यूम डिजाइन करने के कारण सोनाक्षी कई सारे एक्टर और एक्टर्स से मिलती रहती थी और ऐसे ही उनकी मुलाकात bollywood के दबंग यानी कि salman khan से हुई। यहाँ सोनाक्षी को स्टार किड होने का फायदा मिला और salman khan से उनकी दोस्ती बन गई और समय बीतने के साथ ही इन दोनों की दोस्ती काफी गहरी होती गई। bollywood की गलियों में बहुत लंबे समय तक इस बात की चर्चा होती रहती थी कि सोनाक्षी और सलमान के बीच अफेयर चल रहा है। इसके बाद salman khan ने सोनाक्षी को उनका वेट लूज करने के लिए कहा ताकि उन्हें फिल्मों में लॉन्च किया जा सके। शुरुआत में सोनाक्षी इस बात के लिए राजी नहीं हुई थी, फिर बाद में उन्होंने वेट लूज करना शुरू कर दिया। सोनाक्षी की फैमिली नहीं चाहती थी कि सोनाक्षी बतौर एक्ट्रेस bollywood में काम करे, बल्कि वो चाहते थे कि सोनाक्षी पर्दे के पीछे रहते हुए मूवीज के लिए कॉस्ट्यूम डिजाइन करते रहे। इसके बाद सोनाक्षी ने अपना वेट लूज किया और salman khan ने उन्हें bollywood में लॉन्च किया और उनकी पहली फिल्म दबंग salman khan के साथ साल 2010 में आई।
इस फिल्म के लिए sonakshi sinha को best debut Filmfare award भी दिया गया, जबकि इस फिल्म में सोनाक्षी ने ऐसी कोई भी एक्टिंग नहीं की थी जिसके लिए उन्हें कोई अवार्ड दिया जाए, पर उनके पीछे salman khan का हाथ था तो आगे बढ़ने से भला कौन रोक सकता था। इसके बाद साल 2012 में एक और बड़े bollywood स्टार के साथ एक फिल्म मिल गई। फिल्म का नाम था राउडी राठौर, जिसमें सोनाक्षी ने अक्षय कुमार के साथ काम किया था। लेकिन सोनाक्षी को ये फिल्म उनके टैलेंट के दम पर नहीं, बल्कि उनके bollywood कनेक्शन और स्टार किड होने के कारण मिली थी। बॉक्स ऑफिस में सोनाक्षी की इस फिल्म ने काफी अच्छी कमाई की। इसके बाद sonakshi sinha ने अक्षय कुमार के साथ एक और फिल्म की जिसका नाम था जोकर। लेकिन सोनाक्षी की इस फिल्म को पिछली फिल्म की तरह लोगों का सपोर्ट और प्यार नहीं मिला और बॉक्स ऑफिस पे ये फिल्म बुरी तरह से पिट गई। साल 2012 में ही सोनाक्षी ने अजय देवगन के साथ सन ऑफ सरदार फिल्म में काम किया और यहाँ भी उन पर bollywood वालों की कृपा बरस रही थी। उसके बाद फिर से salman khan ने सोनाक्षी के करियर को फ्लो देने के लिए साल 2013 में अपनी दबंग 2 फिल्म में अपने साथ ले लिया। अब तक सोनाक्षी अपने से ज्यादा एज ग्रुप वाले एक्टर्स के साथ फिल्में कर रही थीं और उनकी फिल्में अच्छी खासी चल भी रही थीं। लेकिन साल 2013 में सोनाक्षी ने रणवीर सिंह के साथ लुटेरा फिल्म की, जो उनकी ही एज ग्रुप के थे। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान सोनाक्षी और रणवीर के बीच नज़दीकियां बढ़ने लगीं, पर फिल्म रिलीज होने के बाद जब ये फिल्म बुरी तरह से फ्लॉप रही तब दोनों के बीच रिश्ता खत्म हो गया। इसके बाद फिर से sonakshi sinha अक्षय कुमार के साथ film once upon a time in Mumbai में दोबारा दिखाई दी, लेकिन फिल्म कुछ कमाल नहीं कर पाई। इसके बाद उन्होंने सैफ अली खान के साथ बुलेट राजा फिल्म में काम किया और ये फिल्म भी फ्लॉप रही। इसके बाद sonakshi sinha ने प्रभुदेवा की फिल्म आर राजकुमार में शाहिद कपूर के अपोजिट किरदार निभाया। इस फिल्म ने बॉक्स ऑफिस में काफ़ी अच्छी कमाई की और शाहिद और सोनाक्षी के बीच दोस्ती भी काफ़ी गहरी हो गई। साल 2015 में उन्होंने अर्जुन कपूर के साथ फिल्म तेवर की, लेकिन इस फिल्म में भी उन्हें ट्रोलिंग का सामना करना पड़ा क्योंकि उनकी एक्टिंग लोगों को इम्प्रेस नहीं कर पा रही थी। यहाँ तक कि sonakshi sinha ने bollywood के बड़े स्टार्स के साथ काम करके कुछ हिट फिल्में कर ली थीं, जिनमें उनका कंट्रीब्यूशन शायद कुछ भी नहीं था। और जब भी उन्होंने अपनी एज ग्रुप के एक्टर्स के साथ कोई मूवी की तो उनकी मूवी बुरी तरह फ्लॉप रही क्योंकि उनकी एक्टिंग में बिल्कुल दम नहीं था। बड़े एक्टर्स के साथ अच्छी खासी फिल्में देने वाली सोनाक्षी ने जब मूवी में अपने दम पर लीड रोल निभाने शुरू किए तब उनकी फिल्मों को उतनी ज्यादा सक्सेस नहीं मिल पाई और वो बुरी तरह से फ्लॉप रहीं। इन फिल्मों में अकीरा और हैप्पी फिर भाग जाएगी जैसी फिल्में शामिल हैं। sonakshi sinha जानती है उनकी फिल्में तभी हिट होती हैं जब वो बड़े एक्टर्स के साथ काम करती है, इसीलिए उन्होंने अपनी मैक्सिमम फिल्में अक्षय कुमार, अजय देवगन और salman khan जैसे सुपरस्टार के साथ ही की हैं।
इसके बाद फिर से sonakshi sinha की लड़खड़ाती नैया को salman khan ने सहारा दिया और साल 2019 में अपनी फिल्म दबंग थ्री में उन्हें फिर से salman khan के साथ काम करने का मौका मिल गया। sonakshi sinha के करियर में जब भी कोई संकट आया तब salman khan ने ही उनके करियर को बचाया है और इसके पीछे की वजह तो salman khan ही बता सकते हैं। फिलहाल दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं आपसे अगली एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो में।